बीते साल हैदराबाद विश्वविद्यालय के छात्र रोहित वेमुला ने आत्महत्या कर ली थी। इस दलित छात्र पर डॉक्यूमेंट्री फिल्म के प्रदर्शन पर फिलहाल रोक लगा दी गई है। निर्देशक पीएन रामचंद्रा की रोहित वेमुला की आत्महत्या से जुड़ी डॉक्यूमेंट्री फिल्म का नाम है the unbearable being of lightness. केंद्र सरकार ने वेमुला, कश्मीर और JNU पर बनी डॉक्यूमेंट्री दिखाने की अनुमति नहीं दी है। दलित रोहित वेमुला पर बनी 45 मिनट की डॉक्यूमेंट्री समेत तीन शॉर्ट फिल्मों को दिखाए जाने के लिए मंजूरी देने से इनकार कर दिया गया है। बता दें कि 16 जून को केरल राज्य चलचित्र अकादमी द्वारा आयोजित international documentary and short film festival में दिखाई जानी थी, लेकिन सूचना और प्रसारण मंत्रालय की ओर से इजाजत न मिलने के कारण दिखाई नहीं जा सकती। पीएन रामचंद्रा के अनुसार उन्हें आयोजकों से पता चला है कि इसके प्रदर्शन को रोकने के लिए उन्हें कोई कारण नहीं बताया गया है। वो कहते हैं, फिल्म प्रदर्शित करने से पहले आयोजकों को सूचना और प्रसारण मंत्रालय से ये सर्टिफिकेट लेना होता है। साधारण तौर पर सर्टिफिकेट मिल जाता है, लेकिन तीन फिल्मों को ये नहीं मिला है। बीते साल हैदराबाद विश्वविद्यालय के दलित छात्र रोहित वेमुला की खुदकुशी ने देश भर में हंगामा मचा दिया था, लेकिन इस प्रकरण के बाद फिल्म निर्देशक को लगता है कि इस साल भी भेदभाव के खिलाफ संघर्ष का चेहरा बनकर उभरे रोहित के मुद्दे पर विवाद थमा नहीं है। पीएन रामचंद्रा कहते हैं, मेरी फिल्म दलित मुद्दे पर है, दूसरी फिल्म कश्मीर मुद्दे पर है और तीसरी JNU के मुद्दे पर है। हमें आधिकारिक कारणों का पता तो नहीं है, लेकिन हम अंदाजा लगा सकते हैं कि ऐसा क्यों हुआ है। अन्य दो फिल्में हैं कश्मीर मामले पर बनी in the shade of fallen Chinar और JNU में हाल ही में हुए छात्र प्रदर्शनों पर आधारित फिल्म मार्च मार्च मार्च। वो कहते हैं, मुझे लगता है कि अगर इस फेस्टिवल के लिए इसे सर्टिफिकेट नहीं मिला तो इसे आगे सर्टिफिकेट मिलेगा। मैं इस फिल्म को ऑनलाइन रिलीज कर दूंगा, इसके लिए मुझे किसी के सर्टिफिकेट की जरूरत नहीं होगी। मंजूरी ना दिए जाने पर गुस्सा जताते हुए केरल चलचित्र अकादमी अध्यक्ष और महोत्सव के निर्देशक कमल ने कहा कि देश में सांस्कृतिक आपातकाल लगा हुआ है। उन्होंने कहा, हम देश में अघोषित आपातकाल से गुजर रहे हैं। हमें क्या खाना चाहिए, क्या पहनना चाहिए, किसके बारे में बात करनी चाहिए, नहीं करनी चाहिए, यह सब सत्तारूढ़ गठबंधन तय कर रहा है।